जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, वैशाख का पावन पवित्र मास प्रारंभ हो चुका है और इस महीने में किया गया स्नान दान का बहुत अधिक महत्व बताया गया है और सभी देवी देवताओं का वास जल के अंदर माना गया है। अगर वैशाख के महीने में अगर आप संतान की, धन की इच्छा रखते हैं तो सिर्फ दो कार्य अगर आप कर लेते हैं इस महीने में तो यकीन मानिए आपकी कैसी भी मनोकामना है वो वैशाख मास खत्म होने से पहले आपकी इच्छा अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, ये उपाय तो बहुत ही सरल और बहुत ही छोटा है, लेकिन अगर आप नित्य प्रति नियम पूर्वक इस उपाय को कर लेते हैं तो आपकी ऐसी कोई भी इच्छा नहीं है जो पूरी ना हो सके। दोस्तों, इस मास में देखिए जल के दान का बहुत अधिक महत्व बताया गया है और आज मैं आपको जल चढ़ाने का ही एक ऐसा मतलब सरल सा नियम बता रही हूँ। अगर आपने इस महीने में कर लिया तो आपकी कैसी भी इच्छा हो उसको ध्यान में रखकर इस उपाय को आपको नित्य प्रति करना है। नित्य प्रति नहीं कर सकते तो आपको सोमवार के सोमवार करना है और वैशाख मास में पड़ने वाले प्रदोष व्रत के दिन करना है। अगर आपने सोमवार और प्रदोष व्रत में भी इस उपाय को कर लिया तब भी आपकी जो मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, विशेष रूप से अगर आप संतान की और धन की इच्छा रखते हैं तो इस उपाय को जरूर करें। दोस्तों, उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, ये उपाय बहुत ही सरल है, बहुत ही अचूक है, शिव पुराण में वर्णित है। इस उपाय को आपको देखिए नित्य प्रति करना है। नित्य प्रति नहीं कर सकते तो सोमवार और प्रदोष व्रत के दिन तो अवश्य ही करना है। और आपको दो उपाय करने हैं। आपको एक लोटा जल लेना है, शुद्ध जल आपको ओम नमः शिवाय कहते हुए जो बेल पत्र का जो पेड़ होता है यानी उसकी जो जड़ है उसमें आपको नित्य प्रति जल अर्पित करना है। अगर आपको जैसे बेल पत्र का वृक्ष नहीं मिलता है तो आपको सोमवार के दिन शिवलिंग पर उस लोटे में एक बेल पत्र का पत्ता डालकर ओम नमः शिवाय कहते हुए आपको शिवलिंग पर जल अर्पित करना है। साथ ही दोस्तों, इस माह में आपको तुलसी का पूजन करना है, तुलसी पर भी आपको जल अर्पित करना है और एक दीपक नित्य प्रति सायंकाल के समय आपको तुलसी के नीचे अवश्य जलाना है। दोस्तों, ये सिर्फ दो उपाय आप कर लेते हैं वैशाख के महीने में तो यकीन मानिए आपकी संतान की, धन की जो भी मनोकामना है वो शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, हो सके तो आपको बेलपत्र के वृक्ष की जड़ में ही इस जल को अर्पित करना है। अगर आपको वृक्ष आपके घर के आसपास नहीं है तो आपको शिवलिंग पर अवश्य ओम नमः शिवाय का 11 बार जाप करके आपको जल अर्पित कर देना है। दोस्तों, इस माह में जल का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। इस माह में जितना भी हो सके जल का दान करें, जल अवश्य चढ़ाएं। आपकी कैसी भी मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, हो सके तो नित्य प्रति करें, नित्य प्रति नहीं कर सकते तो सोमवार के सोमवार और प्रदोष व्रत के दिन तो आपको अवश्य ही करना है। अगर आपने ये उपाय कर लिया तो यकीन मानिए इस माह में ही आपकी इच्छा अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।